तो Yami Gautam starrer article 370 movie का ट्रेलर रिलीज हो गया है एंड ये मूवी theatres में 23 फरवरी को रिलीज होने वाली है। मूवी में yami gautam के साथ साथ प्रियामिनी, अरुण गोविल और जिसु सेन गुप्ता जैसे एक्टर्स भी सपोर्टिंग रोल में नजर आने वाले हैं। एंड इसके टाइटल से ये साफ जाहिर है कि ये मूवी किस मुद्दे के बारे में बात करने वाली है। एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग इस साल से बेटर टाइमिंग हो नहीं सकती थी इस मूवी के रिलीज के लिए। इसके ट्रेलर की अगर बात करूं तो एकदम पावर पैक धमाकेदार ट्रेलर है ये, मतलब फुल ऑन हार्ड हिटिंग और टेंस मोमेंट से भरा हुआ। एंड इसके ट्रेलर को देखकर ये एकदम साफ जाहिर हो चुका है कि एकदम अपना सीरियस वाला टोन पकड़ने वाली है, जिसको ये अपने through out the run time छोड़ने नहीं वाली। इसके अलावा ट्रेलर में सुनाए गए इसके डायलॉग्स अभी तक तो काफी शार्पली रिटर्न नजर आ रहे हैं, मतलब पूरे ट्रेलर उसके मूड को सूट करते हुए एकदम फील हो रहे हैं। एंड I hope कि मूवी को देखते टाइम भी बिल्कुल इसी तरीके का फील आए इसके डायलॉग्स वगैरह को सुन के, क्योंकि देखो होता क्या है ना कि ऐसी मूवीज में बड़े आराम से आप कैरिड अवे हो सकते हो, तो वो एक होता है ना कि एक, एक बैलेंस स्ट्राइक करना बहुत जरूरी होता है, मतलब कि बहुत ज्यादा इमोशंस में बहते हुए भी नजर ना आए और एट द सेम टाइम ये भी ना भूल जाए कि अल्टीमेटली एक मूवी है और आप ऑडियंस को एंटरटेन करने बैठे हो। इसकी कास्टिंग की अगर बात करूं तो वो एकदम स्पॉट ऑन नजर आ रही है, मतलब काफी हद तक सारे एक्टर्स अपने अपने कैरेक्टर्स में जच रहे हैं एक्सेप्ट फॉर जिसु सेन गुप्ता, जो कि मूवी के अंदर सपोजिटली बहुत ही पॉपुलर मिनिस्टर के रोल में नजर आएंगे और उनके प्रोस्थेटिक्स वगैरह देखकर लोग आराम से गेस कर सकते हैं कि वो किसका कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। एंड वही मेरे को थोड़ा सा ऑफ लगा उनके ऊपर, मतलब वहां पे कास्टिंग थोड़ी सी बेटर हो सकती थी। ऑल्सो उसके ट्रेलर में दिखाई जितनी भी लोकेशंस हमको अभी तक देखने को मिली है वो काफी रियल नजर आ रही है, तो हो सकता है कि इन्होंने 80-90% जो है रियल लोकेशन में ही शूट करी है एंड लिटरली ये इस पिक्चर के लिए बहुत अच्छा एक एडेड एडवांटेज हो जाएगा अगर ऐसा हुआ है तो। साथ ही साथ मूवी की प्रोडक्शन वैल्यू एंड इसकी सिनेमेटोग्राफी भी काफी अच्छी दिख रही है। और अब मैं बात करना चाहूंगा ट्रेलर की असली शान और जान yami gautam के बारे में, जो कि पहली बार किसी थिएटर में रिलीज होने वाली मूवी की मेन लीड में नजर आने वाली है। याद रखना, थिएटर में रिलीज होने वाली मेन लीड की। मुझे पता है कि थर्सडे में she was the lead, but वो ओटीटी में रिलीज थी, इसलिए मैंने ये प्रिसाइसली मेंशन किया है। भाई इस बंदी में मेरे को हमेशा से पोटेंशियल नजर आता था एज एन एक्ट्रेस, जो इसकी रेंज है, जो इसकी वर्सेटैलिटी है, बस अनफॉर्चुनेटली फिल्म मेकर्स ही अच्छे से इसके पोटेंशियल को यूटिलाइज नहीं कर पाते थे। अदरवाइज जब जब इस एक्टर को अपना कैलिबर दिखाने का मौका मिला ना, इसने आग ही लगाई है। So it is so good to see कि बंदी को फाइनली अपना वेल डिजर्व ड्यू मिल रहा है एंड फिल्म मेकर्स ने भी लेटली ये रियलाइज किया है कि इसको सिर्फ सपोर्टिंग कास्ट तक ही रिस्ट्रिक्टेड मत रखो भाई, लीड में भी उतना ही अच्छे से फाड़ देने का दमखम रखती है ये एक्ट्रेस। एंड yami gautam की सबसे एक कमाल बात ये रही है कि कभी भी वो इस रैट रेस में थी नहीं बेस्ट एक्ट्रेस वगैरह के, एंड यही रीजन था जिसके चलते वो केयरफुली अपने प्रोजेक्ट्स को चूज करती चली गई। एंड एक दिन ऐसा आया कि वो अपने काम से बताकर चली जाती थी कि she knows her job and she knows it well. Seriously मेरे लिए उस लीग की एक्ट्रेस बन चुकी है कि जहां पे फर्क नहीं पड़ता कि इसकी मूवी ने कितना बिजनेस किया है कितना नहीं, मूवी अच्छी थी या बुरी, लेकिन yami gautam का परफॉर्मेंस मेमोरेबल बन गया। I know, I know मेरी तरफ से yami gautam की तारीफ कुछ ज्यादा हो गई इस वीडियो के अंदर, but seriously I can't help it because she totally deserves it. So overall it was a very hard hitting and intense trailer and movie कैसी है वो तो 23 फरवरी को पता चल ही जाएगा। बाकी मैं पर्सनली अगेन yami gautam को मेन लीड में देखने के लिए बहुत एक्साइटेड हूं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो भैया चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करो यार, एंड मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए देखते रहिए Khushal Ke Vichaar.